नमस्कार दोस्तों मैं हूँ देवांग और साइबर वर्ल्ड में आपका स्वागत है आज के वीडियो में हम क्रॉस साइज स्क्रिप्टिंग वर्लेर्बिटी की एक और नई टाइप सीखने वाले हैं जो की है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक जरूर किया कीजिए ताकि आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़े और हम ऐसे ही प्रैक्टिकल वीडियो आपके लिए लाते रहे हैं और दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो नीचे दि करना बिल्कुल मत बूलिएगा ताकि ऐसी साइबर क्राइम एथिकल एकिंग और साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड आने वाली हमारी सभी वीडियो की नोडिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे और आप ऐसे ही प्रैक्टिकली बग बाउंटी एथिकल एकिंग सीखते रहे चलिए चलते हैं लेप्टाप की स्क्रीन के उपर और सीखते हैं आज की वलनेर्बिटी को तो चलिए दोस्तों आचुके हम अपने लेप्टाप की स्क्रीन के उपर और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं क्रोस साइज स्क्रिप्टिंग रिफ्लेक्टेड लॉग इन करते हैं B, bug और लॉग इन पर क्लिक करते हैं यह देखिए हम portal पेज पर आ गया और यहां से अब अपनी जो vulnerability है वो select करते है आज की जो की है reflected login form चलिए hack पर क्लिक करते हैं और देखते हैं क्या page आता है कहां क्या होता है तो यहां पे मैंने hack पर क्लिक किया ओके यहा और यहाँ पे main content पे focus करते हैं यहाँ पे main content में लिखा है access as reflected login form ठीक है अब यहाँ पे क्या दिया गया है एक और message है enter your superhero credentials यानि कि हमें यहाँ पे credentials डालने है login ID और password डालना है और login पे click करना है तो हमें यहाँ पे लिख के आएगा login successfully या फिर ऐसा कुछ message आएगा ठीक है तो चलिए सबसे पहले हमारा जो main login हम बाहर करते हैं यह देखिए यहाँ पे log out करते हैं तो यहाँ पे जो हम b और bug से login करते हैं वही चीज से हम वहाँ पे करते हैं देखते हैं क्या होता है ठीक है one by one step wise आगे बढ़ते हैं और समझते हैं वहाँ पे कैसे vulnerability find करनी है तो यहाँ पे चलिए b और bug डालके देखते हैं b और bug ठीक है यह login पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए यहाँ पे message आया invalid credential मतलब हमारा जो यहाँ पे username of password है वो accept नहीं हुआ है ठीक है तो चलिए आप और कुछ input डालके देखते हैं मान लिजे admin admin डालके देखते हैं क्या result आता है फिर से देखते हैं तो admin admin में वहाँ पे भी हमें invalid credential आ रहा है ठीक है तो अब यहाँ पे question आता है कि इस login form के अंदर हम xss कहाँ डूंड है यहाँ पे तो हमें एक मिल रही है दो input fields और यह button तो input field है तो सबसे पहले हम input field में जो हमारा input है वो try करेंगे तो हमने जो input डाला वो तो हमारा कहीं पे भी है देखिए page में पहले reflected जो भी हमने videos try की है जो भी अलग-अलग vulnerabilities reflected category में try की उन सारी categories में यह क्या होता था कि हम जो input डाल रहे थे वो यहाँ पे reflect होके आ रहा था कुछ भी जो भी हम डाल रहे थे input field में अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यह reflect होके नहीं आ रहा है तो हमें पता कैसे चलेगा कि यहाँ पे vulnerability है या नहीं है तो सबसे पहले हम इसमें हमारा basic payload डाल के देखते हैं कि यह reflect होता है कि नहीं यह हमारा basic payload है script tag alert function ठीक है यहाँ पे हमारा message आएगा hacked और यहाँ पे हमारा script tag close होगा ठीक है तो इस payload को हम login बटन डाल के login बटन पे click करके देखते हैं क्या होता है तो यहाँ पे हमने login बटन पे click किया देखिए हमारा कोई भी जो input है वो नहीं आया है मतलब हमने जो भी input डाला वो यहाँ पे reflect होके यहाँ पे pop-up message नहीं आया है मतलब कि यहाँ पे हमारा जो payload है वो work नहीं किया है तो चलिए अब password field पे यही सेम चीज ट्राइ करके देखते हैं password field में हमने यह payload डाला और ओके यहाँ पे भी हमें कोई pop-up नहीं आया है मतलब कि हमारा यहाँ पे payload इस field में भी नहीं चला और login वाली field में भी नहीं चला है ठीक है तो चलिए एक चीज और करते हैं कि यहाँ पे हम अपना इस page का page source चेक करते हैं ओके इसको फिर reload करते हैं ओके ठीक है तो यहाँ पे हम आ गये हैं इस page source पे page source पे हम चेक करते हैं कि कहीं पे हमारा जो हमने input डाला है वो reflect होके आता है कि नहीं यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे मैं अपना नाम डाल देता हूँ देवांग और login पे क्लिक करता हूँ और फिर इस page का हम page source चेक करते हैं एक मिनिट रुप जाईए page source हम चेक करते हैं देखते हैं यहाँ पे reflection होता है या नहीं यहाँ पे मैं control F करूँगा और यहाँ पे search करूँगा देवांग तो देवांग नाम का देखे यहाँ पे source code में भी कहीं पे हमारा जो input है वो reflect नहीं हो रहा है ठीक है तो ऐसी situation में जहाँ पे reflection ही नहीं हो रहा है ऐसी situation में हम एक reflected cross-eye scripting कैसे find करेंगे ठीक है तो एक और चीज यहाँ पे यह कर सकते हैं कि यह जो input fields है login और password वहाँ पे हम एक malicious input डालके देखते हैं malicious input यानि कि कोई भी normal input नहीं जैसे कि हमने पहले डाला नाम डाला या फिर credential डाला उसकी जगा कोई special character डालके देखते हैं और special character में सबसे malicious input मेरे हिसाब से मैं अगर मानता हूँ तो वो है एक है backslash और दूसरा है single quote यह दोनों मेरे हिसाब से अगर malicious input हम कहीं पे भी कर रहे हैं तो यह दोनो malicious input हो सकते हैं बाकी और भी हो सकते हैं, आप exclamation mark भी डाल सकते हैं, add the rate भी डाल सकते हैं, hash भी डाल सकते हैं, dollar भी डाल सकते हैं, percentage डाल सकते हैं, end percent डाल सकते हैं, यह सारे भी malicious input माने जा सकते हैं, बट सबसे dangerous मेरी नजर में है, वो है single quote और backslash, तो चलिए हम यहाँ पे malicious input single quote डाल के देखते में क्या output आता है ठीक है तो यह login पे मैंने click कर दिया okay यह देखिए यहाँ पे जैसे ही हमने malicious input डाला तो नीचे हमें एक error मिल गई है error में क्या लिखा है you have an error in SQL syntax check the manually that corresponds to your MySQL server version for the right syntax to use near double quotation and password equal to double quotation at line 1 ठीक है तो इस error से हमें clearly पता चल रहा है SQL syntax में error है MySQL में error है मतलब कि यहाँ पे SQL injection की error है यहाँ पे हम SQL injection perform कर सकते हैं SQL injection vulnerability यहाँ पे मौझूद है ठीक है कौन सी field में तो दोनों में login में और password में भी SQL injection vulnerability मौझूद है तो अब हमें क्या करना है यहाँ पे हमें एक चीज़ पता चल गई कि यहाँ पे SQL injection vulnerability है ठीक है बट यहाँ पे अगर हम SQL injection try करेंगे तो हमें कोई data तो शायद नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे सिर्फ messages ही आ रहे है ठीक है तो data नहीं मिलेगा और हमें दूसरी चीज़ की यहाँ पे find करना है XSS ठीक है cross size scripting find करना है तो हम क्या करेंगे कि इस SQL की error को use करके हम XSS का payload डालेंगे और successfully attack perform करेंगे ठीक है तो यहाँ पे सबसे पहले हम चलिए जो SQL की syntax है उसे समगते हैं और फिर payload बिल्ड करते हैं XSS के लिए इस page के लिए तो चलिए सबसे पहले हम मैं यहाँ पे आ गया और नोटपेट पे और आपको समझाता हूँ कि यह error किस वज़े से आ रही है और हम कैसे इसको payload build कर सकते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले syntax जो हमारा होगा वो क्या होगा कि select username ठीक है username जो भी उन्होंने parameter का नाम दिया होगा uname equals to xyz जो भी हम input डालेंगे वो and password equals to abc from जो उनका table का नाम होगा ठीक है मनली जे table का नाम है users तेबल का नाम होगा और यहाँ पे semicolon ठीक है तो यह उनका backend में query जा रहा होगा ऐसा जब हम यहाँ पे अपना username और password डाल के login पे click करेंगे ठीक है यह जो query है वो actual में run होता होगा तो अब हमने क्या कर दिया कि इस query को run होने से पहले हमने एक malicious input डाल दिया जिसकी वज़े से यह query खतम हो उससे पहले हमने एक malicious input डाल दिया जिसकी वज़े से error आ गई वो समझ लेते हैं क्या है xss का basic payload सबको पता ही होगा script tag फिर alert function आता है alert function के अंदर हम हमारा message डाल देंगे जो भी हमें pop-up करवाना है hacking करके pop-up करवाते हैं और यहाँ पे हम हमारी script tag को close कर देंगे ठीक है तो यह हमारा xss का basic payload हो गया अब सबसे पहले हमारी यहाँ पे query जा रही है तो query को हमें close करना पड़ेगा इस query को खतम करना पड़ेगा फिर हमारा यह payload execute हो ऐसा करना पड़ेगा ठीक है तो इस query को खतम करने के लिए सबसे पहले हमने इसे break करने के लिए क्या किया तो single quote डाला, ठीक है, single quote डाला, इसकी वज़े से ये जो basic query, जो original query थी, जा रही थी, उसे हमने break कर दिया, ठीक है, अब query अगर break हो रही है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, कि इस query को continue रखना पड़ेगा, यानि कि इस query से जो भी execution हो, उसका output जो है, वो yes में, यानि कि उसका कु पर output आना चाहिए, ऐसा कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर यहाँ पर error आया, तो हमारी ये पूरी पीछे वाली query जो है, वो execute ही नहीं होगी, तो ये जो पीछे वाला payload है, उसे execute करवाने के लिए, हमें इस पूरी query को एक बार successfully, यानि कि इस पूरी query को एक true form में execute करवा होगा, तो किसी भी situation को हमें true बनाना है, तो हम क्या कर सकते हैं, कि जो same चीज यहाँ पर input हो रही है, is equal to, वो same चीज, यानि कि 1 equal to 1 हमेशा true रहेगा, ठीक है, तो ये चीज हम कर सकते हैं, कि 1 equal to 1 यहाँ पर डाल देते हैं, तो हमने यहाँ पर किया कि, यहाँ पर जो एक original query चल रही थी, उसे हमने break किया, और उसके बाद हमारी condition लगा दी, 1 equal to 1, यानि कि यह condition तो हमेशा true होने वाली है, ठीक है, यहाँ पर अगर हमारी query break हो रही है, जिसकी वज़े से error आ रही है, उसे यह छोड़ देगा, और यहाँ पर जो हमारी दूसरी condition है, 1 equal to 1, उसे लेके य आगे बढ़ेगा, ठीक है, और अभी इस query को खतम करने के लिए, जैसे ही हमें semicolon डालना पड़ता है, वैसे ही हम पीछे semicolon भी डालेंगे, यहाँ पर यहाँ पर जो 1 equal to 1 है, यहाँ पर हम semicolon भी डालेंगे, यानि कि हमारा यह जो query है, यह पूरा successful यहाँ पर खतम हो जा रहा 1 equal to 1, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, कि first query जो है, वो पूरी हमेशा execute होगी, 1 equal to 1 condition हमेशा true होगी, और जैसे ही पहली condition true होती है, यह query यहाँ पर खतम होगी, और फिर हमारा जो payload है, वो execution होना start हो जाएगा, और हमें यहाँ पर pop-up आना चाहिए, ठीक है, तो चलिए इस payload को, यह जो payload हमने build किया है, इसे किसी एक input field में डालके देखते हैं, कि output आता है, या नहीं आता है, तो यह login form, और यहाँ पर login field में मैं इसे paste कर देता हूँ, यह देखे, मैंने यहाँ पर इस query को paste कर दिया है, single quote, one equals to one, semicolon, और फिर script के tag वाला payload, ठीक है, तो चलिए अभी login प क्लिक करते हैं, और देखते हैं, हमारा pop-up आता है, या नहीं आता है, ठीक है, तो यह login पर क्लिक किया, और यह देखे, यहाँ पे successfully हमें pop-up मिल चुका है, यानि कि हमारा यह जो payload है, वो successful execute कर चुका है, हमने क्या किया, जो SQL की query थी, वहाँ पे हमने सबसे पहले input field में ढूं equals to one, हमने condition दी, मतलब true ही रहेगी, यह condition हमेशा ही true रहेगी, यह one equals to हमेशा one होने ही वाला है, तो यह क्या होगा, कि इस condition की वज़ेसे इतना जो part है, वो successfully execute होता ही रहेगा हर बार, और जैसे ही यह successful execution खतम होगा, हमारा payload यहाँ पे, जो हमने एक basic payload डाला है, वो भी यहाँ execution होना चालू हो जाएगा, और जैसे ही वो execute होगा, हमें यहाँ पे pop-up message मिल जाएगा, और हमारा cross-site scripting vulnerability successfully यहाँ पे find हो जाएगा, तो ऐसी situations में जहाँ पे, आप कहीं पे real world में first हैं, कि वहाँ पे आपको login field ही दिखी है, या फिर कोई ऐसी input field दिखी है, जहाँ पे आप input डाल रहे हो, वो reflect होके नहीं आ रहा है, बट फिर भी वहाँ पे एक chance हो सकता है कि cross-site scripting vulnerability हो, तो ऐसी situation में आप यह कर सकते हैं, कि आप सबसे पहले SQL injection या फिर और कोई दूसरी जो vulnerability है, उसे find कर सकते हैं, या और उसकी मदद से उस दूसरी vulnerability को लेके आप आगे बढ़के cross- scripting भी find कर सकते हैं, ऐसी situation में आप इन tricks को use कर सकते हैं, यानि कि एक से ज्यादा vulnerabilities को multiply करके, एक साथ bind करके, एक payload बना के, फिर उसमें आप execution करवा के, ऐसी ज्यादा से ज्यादा dangerous vulnerabilities भी find कर सकते हैं, अब यहाँ पे दो अलग-अलग situation हो गई, इस vulnerability को, यानि कि इस page में जो vulnerability है उसे आप SQL injection vulnerability भी report कर सकते हैं, और उसके साथ-साथ SQL injection के साथ-साथ आप अगर यहाँ पे payload जो हमने successfully execute किया, उस payload को execute करवा के, आप SQL injection और XSS दोनों को मिला के, अगर आप report करोगे, तो आपका bug P1 bug तक भी जा सकता है, और आपको P1 level की bug की bounty भी मिल सकती है, तो ऐसी चीज़े भी आप कर सकते हैं, आपको अगर ऐसी situations में कहीं face करनी पड़े, और कहीं पे आपको एक से ज्यादा vulnerabilities को mix up करके एक payload बनाना पड़े, और उसे execute करवा के एक vulnerability find करनी पड़े, तो यह सारी चीज़े आप trick, या फिर यह सारी चीज़े आप try कर सकते हैं, तो I hope दोस्तों कि आप को मैंने आज जो समझा है, वो समझ में आ गया होगा, बहुत ही easy चीज़ है, हमने सिर्फ इसमें यह ही किया है, कि यहाँ पे सबसे पहले जो normal input है, उसके थोड़ा हट के हमने सोचा कि यहाँ पे कोई abnormal input अगर हम डालते हैं, तो उसका क्या होता है, वो properly execute होता है, या नहीं ह हो रहा है, तो उसी का इस्तमाल करके हमने हमारा एक और payload बनाया, ठीक है, और payload बनाने के बाद हमने उसे execute करवाया, तो simply हमारा यहाँ पे दो vulnerabilities हमने successfully find करी, जो कि first है SQL injection और दूसरी है cross-site scripting, ठीक है, तो ऐसी चीज़े आप try कर सकते हैं real world में भी, और वहाँ पे आपको ऐसे scenarios भी मिल जाएंगे, जब आप real world में try करने जाओगे, तो ऐसी चीज़े try करके आप बहुत ही अच्छी bounty पा सकते हो, और अच्छे आप researcher भी बन सकते हो, और ऐसे जादा से जादा vulnerabilities find कर सकते हो, तो दोस्तो आज के वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं next वीडियो में एक और नए practical based topic के साथ, तो दोस्तो इसे के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही आशा करता हूँ कि आपको आज की vulnerability practically सारी समझ में आ गई होगी, तो दोस्तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, तो इसे like और share जरूर कर दीजेगा, ताकि ज्यादा से ज् तक हमारा ये वीडियो पहुंचे और वो लोग भी practically ethical hacking bug bounty सीख सके, तो और दोस्तो अगर आपको हमारा इस वीडियो से related कोई सवाल या फिर comment या फिर कोई भी suggestion है, तो आप हमें नीचे comment section में comment करके जरूर बता सकते हैं, इसी के साथ मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में ऐसे practical base एक और नहीं vulnerability के साथ तब तक के लिए goodbye, take care and as always be aware, connect with care.